उम्सु मुखश्य कदंतश्य कपिलोग जिगरण का लंबो दरश्य विग्टो विग्णना शुविनाय का दुम्रगे दुरगणा दक्षू भालचंद्रोग जानना द्वादशेतानि नामानिया पडेशुनिया दपी विद्यारं में विवाहेच प्रवेशे निरगमेंत था संग्रामे संगटे चाईव विगनस तस्यन जायत नमश्कार स्वागया थे आपका आचारे वाणी में मैं आचारे डॉक्टर विक्रमादी ते आपके साथ हूँ 25 तारी की गरणा देखे तो उस दिन शुकरवार का अवसर नौमी ती थी उस दिन गंडमूल नक्षित विद्यवान रहेगा 2526 तारी को दो दिन गंडमूल नक्षित रहे जो बच्चे जातक जन्म ले रहे हैं आपके परिवार में घर में तो उनकी मूल शांती अवश्य कर काती है कि खर्चे जादा होने के योग दिखाई देते हैं तो धन पर जेब पर भी थोड़ी नजर बना के रखना चाहिए दनकोश कहीं रिक्त ना हो ऐसा ध्यान रखते हुए कारे करने का प्रयास करना चाहिए उपाय क्या किया जाए ऐसे में सबसे स्ट्रेश्ट उपाय जो हमें दिखाई देता है वो है गउसेवा गउ के निमित हरी घास इत्यादी जवार इत्यादी आप ये सब चीज़े उनको खिला के आए गउसेवा करें कल्यान के योग बनेंगे आश्रम पर विवेकरान योग आश्रम में हमने गउशाला का निर्मान भी कर रखा है गउ कुशना सुब्छी सुबहर आपको प्राप्त होु सकती है लाप की सुचना आपको मिल सकती है पूरे ग्रहाब आपके लिए आश्रम स्ता दिखाई दे रहे हैं लेकिन बुद्ध जो है वो क कस्ध दे सकता है बुद्ध वक्री हो गए हैं fragrance दे सकते हैं तो उनके थोड़ा वो भी शड़ाश्टक यूग बना रहे हैं तो एक काम करें, शनी को अनुकूल करें ऐसे में सबसे शेष्ट उपाई ये रहेगा कि गंगा जल में थोड़े तिल डालकर भगवान शंकर का अभिशेक करें थोड़े से शमी के पत्ते लेकर भवान शंकर परपित करें ये सारे के सारे जो कष्ट आपके निवारन करने के युग बनाएंगे इन सब को लाब ले सकते हैं कोई 27 तारीक की ग्रह करना देखें तो उस दिन रविवार का अवसर है ये कादशी तेती है पुत्रदा ये कादशी के रूप में सावन की शुक्रपक्ष की कादशी माने जाती है और उस दिन भद्रा भी विद्यमान है देखिए सुबे 10 बच के 5 मिन्ट से भद्रा रहेगी रात के 9 बजे तक चलेगी भद्रा तो ऐसे में नए कारियों को करना बचना चाहिए महूर्त भी है सरवार सिद्ययोग कई लोग बता देंगे आपको लेकिन सरवार सिद्ययोग के साथ सथ भद्रा विद्यमान है तो ये महूर्त निश्टेश हो जाएगा ऐसे में नए कारे आरंब करना नई चीज लेना नई फट लेना यह सब कही ना कही नुखसान देने वाले होंगे तो इस बात का ध्यान रखते हुए बहुत सारी चीजे होती हैं कोई लोग हैं कई तो इस बात का ध्यान रखते हुए कारे करें तो अनुकूल रहेगा समय अनुकूल करने का आपको प्रयास करना चाहिए वहीं 28 तारी के दिए हम बात करें तो सोमवार का अवसर है उस दिन 12 तिथी है और साथ साथ उसके बाद ही त्रियोदिशी का आगबन हो जाएगा तो प्रदोष का युग बन जाएगा सोम प्रदोष इस अंसार में जो महूर्त है बढ़ा सुप होता है महूर्त शुप में यदि कारे कर लिया जाए तो समस्प्रकार के कष्टों का निवारन करने का युग बनता है सोम प्रदोष मनोकामना सिद्धी के लिए बड़ा अद्बुत माना जाता है और सावन के महीने में सोम प्रदोष पढ़ना बड़ा ही शुप माना जाता है सावन तो हर बार आता है सोम बार सावन में आए गई या आएगा चार सोम बार तो पढ़ेंगे पढ़ेंगे सावन में लेकिन सोम प्रदोष बड़े विरले होते हैं मनुकामना सिद्धी का सोम प्रदोष सावन के महीने में ऐसा अकाट्य महूर्त है कि अपनी मनुकामना सिद्धी के लिए अपने जो कष्ट हैं जो हमारे द्वारा अंजाय कर्म हो गए हैं जो पाप कर्म हो गए हैं उनका धेर जो हमारे जीवन में पड़ा रहता है जो कष्ट को योग देता है उसको कैसे समाप्त किया जाए दोश को समाप्त करने का काल दोश रहित काल, दोश्रों को समरपित करने का भवान शंकर आश्रवाद देते तो दोश जो है वो जल जाते हैं, समाप्ठ हो जाते हैं उनके एक आश्रवाद मात्र से. उनको समाप्ठ करने का ये तिथि मानी जाती है. तो सावन के महीने में बड़ा सुनदर योग पढ़ रहा है और केवल दो घड़ी के लिए योग बनता है यह, पुरा दिन पुरोष के मनजा आता है लेकिन दो घड़ी के लिए, 48 मिनट के लिए काल बनता है इस बार सावन के सोंवार पढ़वा सुंदर योग बन रहा है शाम को सूर्यस्थ के बाद से दे कर 48 मिनट, हमने विवेकानन य इस महूर्त के अवसर पर बड़ा सुंदर रुद्रा विशेग भगवान का रखा है। जितने भी हवारी सामर्त हो सकती है उन सब के द्वारा भवान के बड़े विशाल शिवलिंग पर जो बड़े सुंदर तरीके से आचारशी किशवदीर जी के महाराज के सानित में रहे के प्रतिश्टित किया गया था। देखें चन्रमा ग्रहों की गणना देखें तो आपके लिए थोड़ी सी भारी दिखाई देती हैं बंधन के योग दिखाई देते हैं आप कहीं अपने मनों मस्तिक्ष को थोड़ा बंधा मंधा मैसूस कर सकते हैं। स्वतनत्रा चाहेंगे लेकिन वो क्या होगा कारे का भार ऐसा होगा कि वो स्वतनत्रा परिशान कर सकती है भागे उल्टी चाल चल रहा है ऐसे में क्या उपाई किया जाए। बताया है ना भावान शंगर का भिशेक करिए तिल से भावान का भिशेक करिए कुशोदक से भावान का भिशेक किजिए सब कष्ट निवारन करने के योग बनेंगे तो इस तितिस में सुन्दर तरीके से लाब ले सकते हैं। 29 तारीक के दिए हम बात करें तो इस दिन मंगलवार का अवसर है, थ्रियोदशी तिती है, उदे तिती के रूप में विद्यमान है, उसके बाद चितोदशी का आगमन हो जाएगा, इस दिन हैग्रीव जैनती है, भवान विश्नु के एक अवतार हुए हैग्रीव, उनकी जैन का जाता है भवान विश्नु का पूजन करने से, असंभव से असंभव कारे में विजय प्राप्त हो जाती है, जीवन में कष्ट चल रहा हो, मंगलवार का दिन है, अशान्ती चल रही हो, तो ऐसे में भवान विश्नु का पूजन करें, तुलसी दल भवान को अर्पित करें कल्यान की योग बनेंगे ऐसे में हरशल भी परिवर्तन की तरफ जा रहा है वक्री हो रहा है बड़ा लंबी चाल चलने वाला ग्रह है ऐसे में उस ग्रह का वक्री होना मगर राशी में अस्तना चंद्वा के साथ होना ये थोड़ा कष्ट में योग बनता है तो ऐसे में इसकी ग्रह की शान्ती के लिए आपको गव पूजन करना चाहिए गव शाला में जाकर उसकी निमित कुछ अरपन करने का प्रयास करना चाहिए आपके लिए शुब रहेगा तीस तारीक एदिया हम बात करें तो उस दिन बुद्धवार का अवसर है चतुर दशी उद्यातिती है लेकिन वो करीक करीब सुबह 10 बच के 58 मिनट तक रहेगी उसके बाद पूर्णिमा का आगमन हो जाएगा तो राखी का उत्सव उसी दिन प्रशस्तर हैगा मनाना तो ये शुब रहेगा ताकि उस दिन आप मनाएं कल्यानकारी योग बनेंगे उस दिन शावनी कर्म भी रहेगा और साथ साथ सत्तिनायन व्रत भी रहेगा भद्रा भी विद्यमान है उस दिन जो करीब करीब रहेगी 10 बच के 69 मिनट से आरंब होकर रात्री तक लेकिन कई लोगों ने भ्रांति उत्तान कर दिये कि राखी भद्रा काल के बाद होनी चाहिए क्योंकि 10 बच के 50 मिनट के बाद ही पूर्णमा आ रही है देखिए यह उत्सव है इसको उत्सव की तरह है उपा कर्म जो शावनी कर्म है उसके लिए राभद्रा दिखी जाती है राखी एक बंधन है बांध अपने संकल्प को आप बांधने का प्रयास करते हैं आवश्चक्ता के अनुसार से यह परंपरा कैसे आरंब होई कहा जाता है कि इंड्र जो थे वो युद्ध में हार रहे थे इंड्र युद्ध में हार रहे थे और उन्होंने लगातर विजय नहीं मिल रही थे तो ऐसे में इंड्राणी ने सुची ने अपना संकल पर लेकर भगवान का ध्यान करकर अपने रक्षा अपने साधना से उस रक्षा सूत्र को विजे सूत्र को रावन इंद्र को बांदिया और उसके प्रताप से उनको विजे प्राप्त हुई यानि आवशक्ता के अनुसार अब उसमें आप महूर्त का इंतजार करने बैठ जाए यह तो बंधन है भगवती लक्ष्मी जी ने इसी व्रत को करकर भवान विश्नु को चुड़ाया भवान विश्नु कहां महराज बली के पास जागे उनके दास्वत में फस गए थे वहाँ दास्वत उनके दौरपाल बन गए थे वो छोड नहीं रहे थे उनको भवान के साथ इस प्रकार का संब्द बन गया था कि भवान के प्रेम के कारण से भवान दौरपाल की वहां चाकरी कर रहे थे राजा बली के यहाँ तो भगवती जाती है और उस राजा बली को रक्षा सूत्र बानती है बहन का सूत्र बानती है और वो प्रसंद होकर कहते हैं बहन तुमारे लिए क्या करूँ तो कहते हैं भगवान को छुड़ा लाई जेन बद्दो बली राजा दान विंद्र मावला तेनत वामी पती बद्दामी रक्षे माचल माचल तो उस दिन से ये मंत्र बन गया तो इसको उटसब की तरह रहने दें बहुत साई लोग भांती उत्पन कर देते हैं कि इतने काल इतने उध्यातिती के रूप में विद्द्यमान है तो आप कोशिशे करें इस दिन राकी बड़े सुन्दा तरीके से मना सकते हैं जो जनेव उपाकर्म है उसके लिए भद्द्रा काल देखना परमावश्य के जो दस बच के उनसार मिनट से आरम होगा तो इसी भद्द्रा उससे पहले पहले से भद्द्रा से पहले पहले उपाकर्म अत्यादी करने का प्रयास करें 10 बच के 22 मिनट के बारा चंधमा का जो परिवरतन होगा वो आपके अनकूल रहेगा भागिग से पुशिश्तार पर लाप के योग बनाएगा धर्मरत आप रह सकते हैं, धर्म परायन रह सकते हैं, धर्म के अनुसार से, आपको अच्छे कर्म करने से लाप्राप्ति के योग बनेंगे, करने आप पूजन करना आपके लिए बड़ा शुब रहेगा, इस तिथी के अंदर सत्यान वृत्त करें, भवान का पूजन करें, कल अमरनाद जी का दर्शन, यह सब उस दिन मना जाएगा, बड़ा सुन्दर रहेगा, उस दिन बुद्ध अस्त हो रहे हैं, यह आपके लिए बहुत विचाड़नी विशे हैं, मितुन राशी वालो, बुद्ध का अस्त होना विशेशत तोर पे यह बड़ा कष्ट में रहेग पूर्णिमा है, भवान सावन का अंतिम दिवस है, ऐसे में भवान शंगर का आप अभिशेख करे, विजया के रस्ट से, भवान का दूरवा अरपित करें, भवान को बिलपत्र अरपित करें, यह सारे उपाये हैं, इनको करकर आप लगातार उपाये करेंगे, तो ठीक रहे हैं इन सब को समझकर आप कारे करने का प्रयास करें ये आश्रम आपका संस्था लिवेका ना योग आश्रम आचारी किश्र देव जी के द्वारा बनाईगी संस्था और आज इसको आज कल हम देख रहे हैं आपके लिए है दिली में बहुत बड़ा आश्रम है हॉस्पिटल है मात्र से आपकी कश्टों का निवारन हो जाता है वो पूर्बा भास दे देती हैं मूर्ती कि क्या कुछ होने वाला है कैसा आपके लिए आने वाला समय अनुकूल है या प्रतिकूल है वो सब आप समझ सकते हैं ऐसी चमतकारी मूर्ती है और आज भी आश्रम में यग्ये होत झाल झाल झाल